मैं ये तब तक नहीं समझता था जब तक मैं फादर नहीं बना मेरी जिंदगी में दो बहुत प्यारे बच्चे एक बेटा है और एक बिटिया है बेटा बड़ा है जब वो हुआ तो मेरे को समझ आया आप पिता बनना क्या होता है मुझे लगता है उसके बाद हमारे जीवन का हर निनए उसके हिसाब से हुआ यहाँ जाने से वो रोता है वहाँ नहीं जाएंगे वहाँ जाने से वो हसता है तो वहाँ जाएंगे उसको इस तरीके की पिक्चरे पसंदे तो ऐसी पिक्चरे जाएंगे उसको मौल में जाना पसंद है तो मौल में जाएंगे उसके लिए घुड़ा बनेंगे वो पीट पे घुड़ा बनके चड़ेगा हमारे कपड़ों पे सूसू करेगा वो बुलेगा मैं ये खाऊंगा तो उसको खिलाएंगे अपनी कोई जरुरत पूरी हो नहों अपनी इक्षाय धूरी रह जाए लेकिन उसकी जो इक्षा होई वो पूरी करेंगे और मैं ही नहीं मुझे लगते हैं दुनिया का हर माबाप अपनी सामर्थ में अपने बच्चे की हर इक्षा पूरी करता है फिर बच्चे ऐसा क्यों करते है एक दिन जब वो बड़े हो जाते है तो वो अलग घर बसाने की क्यों सोच लेते है चलिए अलग घर बसा भी लिया वो डिस्कनेक्ट होने की क्यों सोच लेते है कोई पत्नी अपने पत्नी के कहने पर अपने माबाप को क्यों छोड़ देता है जिसने पैदा किया इतना बड़ा किया एक दुख उठाया हर सुखी उनसे जुड़ा था सच कहूं तो संतान होने के बाद माता भी तक जीवानी नहीं रह जाता संतान हसता है तो वो हसते है और संतान रोती है तो वो रोते है फिर बच्चे ऐसा क्यों करते है एक पिता रात को विश्थर पर लेटे हुए थे उनका युवा बेटा जो की कहीं नहीं नहीं जॉब पर लगा था वो अपनी टेबल पर काम कर रहा था अचानक छत में कुछ खड़ाने की आवाज आई पिता ने उससे कहा बेटा छत में कुछ आवाज आ रही है देखो कुछ गलत न हो जाए बेटा ने कहा पिता जी कोई बा पिता जी कोई बिल्ली होगी, कोई चुहा होगया, हवा से कुछ समान लुड़क गया होगा, आप सो जाएए पाँच मिनद बाद फिर जोर की आवाज होई पिता उड़ गए, पिता ने का बेटा देख लेता तो अच्छा होता है, कुछ हो न जाए और बच्चा जोर से भलक के कहता है, आपको तो नीन दाती नहीं है आपको क्या है, दिन बर आप सोते रहते हो, आपको कोई काम है नहीं, मुझे तो काम करने दो अरे जो होगा मैं देख लोगा, आप चुप चप सोनी क्यों नहीं जाते हैं, इतना परिशान क्यों कर रहे हो पिता की आँखे गेली होगे नम होगई आँखे हैं, पिता चुप रहे है और कुछ मिनडवादों कहते हैं बच्चे से, बेटा, तो नहीं बच्पन में मुझे से हजार परशन किये लाख परशन किये आसमान नीला क्यों होता है, बारिश कैसे होती है, सूरज कैसे उगता है चंदा मामा में कौन रहता है, गाड़ी कैसे चलती है, पतंग कैसे उड़ती है बेटा, मैं तेरे हर प्रशन का जवाब देता रहा कभी नहीं जानता था तो जूट मुट का देता रहा कभी कहीं से पूछ के देता रहा, कहीं भी कहीं से पता करके देता रहा पिटा मैं तेरे पर कभी गुस्सा नहीं हुआ कि आस्मान नीला क्यों होता है तो तेरे को क्या करना है उससे पिटा मैंने कभी नहीं कहा और आज तु मेरी छोटी सी बात से बुरा मान गया यही तो सच्चा है यह दुनिया की एक संतान के लिए माता पिता अपना हर सुखदाओं पे लगा देते हैं वही संतान बाद में जैनरेशन गैप का नाम दे देती है वही संतान बाद में कहती है हमारे विचार मेल नहीं खाते है विश्वास घात है यह गलत है यह जितने आपकी सामर्थ हो उतना आपका दाइत वो बनता है और आपके माता-Pitah modern नहीं है तो संकोच मत करिए वो modern इसलिए नहीं है क्योंकि वो उतने सम्रिद्ध नहीं थे उनके पास वो लगजरीज नहीं थी उनको इंग्लिश बोलना नहीं आता तो शर्म मत करिए क्योंकि उस समय इंग्लिश मीडिया में स्कूल नहीं थे और थे भी तो उनकी छमता नहीं थी छमता होती तो क्यों भला वो हलके रहते लेकिन आप ये तो सोचो कि उन्होंने आपके लिए क्या किया उन्होंने ये तो सुच किया कि आपको इत्ता समर्थिवान बना दिया अब आपका क्या दाइत्वे छोड़ के चले जाएं अब आपका क्या दाइत्वे बुढ़ापे में जब उनको किसी के साथ की सबसे ज़्यादा जुरूरत है अरे किसी जॉब की वज़े से असाइन्मेंट्स की वज़े से पास न रह पाएं तो हर दिन एक फोन तो कर सकते हैं हर कुछ महिने में मिलने तो आ सकते हैं सारी वैवस्था हैं तो जुटा के दे सकते हैं कि किसी किसम की कोई तकलीफ न हो जाए बागबान पिक्चर आपने देखी होगी उसे उसमें आज भी अमिताब बचन का एक सीन याद आता है जब चश्मा बनाने के लिए उनका बेटा कहता है अभी पैसे नहीं है काम चला लो और छोटा सा बच्चा पैसे लाके देता है कि पापा पहले दादा जी पहले चश्मे बनालो आपके पास अपनी लग्जरी के लिए पैसा है अपनी गाड़ी बदलने के लिए पैसा है अपना बंगला बदलने के लिए पैसा है नए इंटीरियर कराने के लिए पैसा है मौल जाने के लिए पैसा है लेकिन माबाप की सेवा करने के लिए ना तो आपके पास पैसा है ना तो आपके पास वक्त है सिर्फ एक प्रश्ण है यदि आपकी संतान ने ऐसा किया तो आप क्या करेंगे यदि आपकी संतान ने ऐसा किया तो आप क्या करेंगे आप बोलेंगे नहीं मेरी संतान तो करी नहीं सकती लेकिन आपके माबापने भी तो यह नहीं सोचा था ना कि आप ऐसा करेंगे नहीं तो आपको दूद क्यों पिलाते हैं आपको बड़ा क्यों करते हैं जब एक दिन विश्वास घात लेना था तो आज आप जो कर रहे हैं वो कल आपके साथ भी हो सकता है सोचिए गणेश जी ने माता पिता के तीन चक्कर लगा लिये थे और उसी से उनका दुनिया का सारा चक्कर हो गया था माता पिता है ये भी भाग्य की बात है मैं जादा जानता हूँ मेरे पिता का निधन जब मैं बहुत छोटा था तब हो गया था और जब मैं सामर्थ वान हुआ तो मेरी माता का निधन हो गया मैं सानुभूती के लिए नहीं कह रहा हूँ मैं दुर भाग शाली मानता हूँ कि आज मैं जहां भी हूँ, जिस मुकाम पर भी हूँ, जितना सक्छम भी हूँ, मेरे घर में कोई बड़ा नहीं है वो बाटने के लिए और वो कमी खलती है हर पल, आज आपके पास है, तो ग्रांटेड मत लीजिए आप किसी देश में जॉब कर रहे हूँ, किसी शेहर में जॉब कर रहे हूँ, एक कॉल अपने माबाप को कर सकते हैं, दो मिनट के लिए वाटसेप कम कर देजिए, उस दिन पाच मिनट के लिए फेस्बूक मत देखिए, कर सकते हैं, अपनी सेलरी का कुछ हिस्सा, बिना किसी स स्वार्थ के आप अपने माबाप के लिए रिजर्व कर सकते हैं बिलकुल कर सकते हैं हक है उनका और उनकी सारी जरूरते पूरी हो जाएं मैं यह नहीं कह रहा कि आप सब कुछ अपना छोड़के कर दे वो तो संभव नहीं है इस युग में लेकिन जितनी सामर्थ है बिना स् कर सकते हैं पूछ के देखिए और यदि आपकी संतान ने ऐसा कर दिया ना सातियों तो याद रखना ये बीच आपका बोया हुआ है याद रखना ये बीच किसी और ने नहीं बोया है हर किसी से मैं कहता हूँ अपने माबाप का बहुत आदर करो क्योंकि आपकी संतान वही क आप माबाप के लिए कमजोर खाना खिलाओ, माबाप के लिए कमजोर बरतन रखो, माबाप के लिए अलग वैवस्था रखो, अपने लिए सुपर डुपर वैवस्था रखो, वो भी संतान देख रही याद रखना, याद रखना, तो बहुत आदर करिए, रोज सुबा पैर हुई है यदि आप साथ में रहते तो पैर छो के अपने काम पर निकलिए हफते में एक दिन दो दिन घंटा-दो घंटा वक्त दीजिए बिना बाद बैठी हफते में एक आथ दिन अपनी मम्मी की गोद में सिर रखके बैठ जाईए बोलिए मेरे सिर पर आज मालिश कर दो कर सकते हैं उनके सुक सुविधा की ववस्था कर सकते हैं साल में चार ट्रिप अपनी घुमने जाईए एक ट्रिप उनको भी तो ले के जा सकते हैं वो धर्म करना चाहे तो धार्मिक जगा पे ले जा सकते हैं कहीं और ले जा सकते हैं लेकिन ले जा सकते हैं कुछ ऐसा कीज आपको देखकर कहे कि मेरे पापा मेरी मम्मी मेरे पापा अपने माता पिता का मेरी मम्मी अपने साथ ससुर का जिस तरीके से आदर सम्मान करती है मैं भी वही करूँ यही तो संसकार है और क्या है संसकार जिसने आपको पैदा किया जिसने अपनी पूरी जिंदगी हूम कर दी आपके लिए आप उसके नहीं हुए तो फिर आप किसके हुए तो साथियो अब तक जो हुआ सो हुआ कहीं कमी छूटी गोली मारो भूल जाओ आज से शुरू कर सकते हैं यदि अपना जीवन बनाना है तो अपने माता पिता से प्रेम करिए यदि खुद आदर पाना है तो माता पिता का आदर करिए मुझे विश्वास है आज इस वीडियो को देख कर लाखो करोडो लोग एक बार फिर अपने माता पिता के लिए वक्त निकालेंगे और इससे बड़ा उपहार मेरे लिए कुछ ने होगा ये वीडियो मेरी जिंदगी की सबसे किमती वीडियो में से एक है